भोजपुरी इंडस्ट्री की दिग्गज सिंगरों में शारदा सिन्हा का नाम सबसे पहले लिया जाता है। ख़ास तौर पे जब बात छठ के गीतों की आती है तो हर किसी की ज़ुबान पर सबसे पहला उनका ही गाना आता है। शारदा सिन्हा हर साल छठ के ख़ास मौके पर एक सॉन्ग ज़रूर रिलीज़ करती हैं। ऐसे में इस बार भी उन्होंने अपनी परंपरा जारी रखी। बिहार की स्वर कोकिला कहलाने वाली शारदा सिन्हा इस समय दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं और ऐसे में अस्पताल से ही पद्म भूषण से सम्मानित शारदा सिन्हा का नया छठ गीत जारी किया गया है। आपको बता दें, शारदा सिन्हा मल्टीपल मायलोमा से पीड़ित हैं। वो ऑक्सीजन पर हैं और उनकी स्थिति गंभीर है। ऐसे में बिगड़ी हुई हालत के कारण अब उनके बेटे अंशुमान ने अस्पताल से ही शारदा सिन्हा के गाए हुए छठ गीत का ऑडियो जारी किया। वो अपनी हालत ठीक न होने के कारण इस गाने का वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाई। शारदा सिन्हा के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर ही उनके नए गाने को रिलीज़ किया गया है। शारदा सिन्हा की गंभीर हालत में होने की वजह इस गाने का वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाई और इसी वजह से उनके बेटे ने उनके नए छठ के गाने को ऑडियो रिलीज़ किया है। आपको एक और जानकारी दे दें कि बिहार के स्थानिक आयुक्त और राज्य सरकार के सहयोग से 22 अक्टूबर को शारदा सिन्हा को दिल्ली एम्स में एडमिट कराया गया था, जहां 26 अक्टूबर को उनकी तबीयत बिगड़ने के बाद उन्हें आईसीयू में शिफ्ट किया गया और फिलहाल वो ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं। शारदा सिन्हा हॉस्पिटल में एडमिट हुई, इनकी खबर सुनकर उनके फैंस काफ़ी परेशान हो गए थे और जल्द ही ठीक होने की दुआ मांग रहे थे। मगर अब छठ पर्व से पहले उनके नए गीत के आने के बाद शारदा सिन्हा के सभी शुभ चिंतक और छठ व्रतियों के बीच खुशी की लहर दौड़ पड़ी है। इस नए गीत के बोल हैं, दुखवा मिटाई छठी मैया, राउ आसरा हमार सबके पुरवेली, मनसा हमरो सुनली पुकार। यही गाना शारदा सिन्हा के यूट्यूब चैनल से रिलीज़ किया गया है, जो इस बार छठ में ज़रूर लोग सुनेंगे। जैसा कि आप सबको पिछले वीडियो में हमने बताया था कि शारदा सिन्हा के पति बृजकिशोर सिन्हा का 22 सितंबर 2024 को ही निधन हुआ और पति की मौत के बाद से ही सिंगर बीमार रहने लगी। पति की मौत से उन्हें गहरा सदमा लगा और वो सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए साफ दिखता भी है। वो अक्सर ही अपने पति के लिए पोस्ट शेयर करती रहती हैं और उन्होंने हॉस्पिटल में एडमिट होने से पहले भी अपने दिवंगत पति के साथ फ़ोटो शेयर की थी और कैप्शन में लिखा था, miss you so much Sinha साहब, मेरी सारी बलैयाँ लेकर आप क्यों चले गए। शारदा सिन्हा सलमान की फिल्मों में बतौर प्लेबैक सिंगर के तौर पे काम कर चुकी हैं। वहीं उन्होंने गैंग्स ऑफ वासेपुर के फेमस गाने तार बिजली से पतले हमारे पिया में भी अपनी आवाज़ दी है। हालांकि इसके अलावा भी उन्होंने कई फिल्मों में अपनी आवाज़ दी है। छठ के पहले उनके स्वास्थ्य के बारे में इस तरह की खबर सुनने के बाद उनके छठ के गानों को सुनने वाले फैंस काफ़ी निराश हो गए। उनकी बीमारी की खबर सुनकर उनके प्रशंसक काफ़ी मायूस हैं। लोग भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं कि वो जल्द स्वस्थ होकर घर लौट आएं और एक बार फिर से छठ में उनकी आवाज़ सुनाई दे। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। बाकी इस पर अगर आपकी कोई राय है तो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसी जानकारी आप तक हम और भी पहुंचाते रहें।